असलाम लेकुम दोस्तो मेरा नाम है हसान शाहिद और आज के लिए में एक इन्फरमेटिव एडियो लेके आया हूँ जलते हैं जैसे आज कल गरमियोगों में है वह वह अवर्हइट में ब्लाइएटर के पाइप में है या फिर आपकी जो रेडियेटर कैप होती है उसमें पॉल्ड होता है और कुछ केसिस में अगर आप में गाड़ी अपनी ओवर हीट कर दी हो और आप उसको फट्दर उसको चलाते रहे तो उसकेस के अंदर गाड़ी आपकी जो इंजन की हैड गैस किट होती है वह उसमें खराब हो जाती होती है तो खैर मेरे पास ही एक सिविक 2005 मोडल है इगल आई इसके अंदर भी सिमिलर इशू में ने फेस किया कि यह गाड़ी बहुत ज़्यादा पानी खाड़ी थी रेडियेटर में कफी ज़्यादा तो हमने काफी कोशिश की कि इसको डियाग्नोस किया जाए कि आफिर मसला गया तो जो भी चीज पोसिबल थी वो की गई इसके पाइप को प्रपरड़ी चेक किया गया देर वाज नो लेकेज और सीपिज इन एनी पाइप फिर हमने इसका रेडियेटर का कैप चेंज ही यह पिर भी कुछ भी नहीं तो सरा कुछ करने के बाद अल्टिमेटली वही के टू दा पॉइंट के यार इसका है गैस किट ही अर गया है अब हैट गैस किट का सीन यह है कि अगर तो आप इंजन खुलवा लेते हो खास और पराने इंजन को और आप उसकी हैट गैस किट चेंज करना स्पेशल इंजन इस वीक एस वेल तो हमारे यहां पर मेली है एड असेमली को चेंज किया जाकता है पाकिसाम में खास तो लेकिन अब जो एकोनमी के हलात है है हैट गैसकिट्स और स्वरी एड गैसकिट्स कहारा हूं है हैड अपर अफॉर्डबल नहीं किसी उप्दन क के लिए तो फिर भी मेरा यह था कि चलो बंदा इसकी हैड असेमली चेंज करवा ले ताके ना इंजन बिल्कुल टेंबर टेंबर लोजे क्योंकि गाड़ी थुआ सा तेल खाती भी है खैर इतनी रिसर्च की गई दो हुदे में मघज मारे की पे में बिलाल गन जाकि मैंने ह चलो यार जरा जो इंजन अवर होल है उसके भी जाके ले लेते हैं यह रेट तो मेरा जो पराना मेकनिक था वो खैर अंगरून शहर में होता है तो मैं मां गाड़ी देखी किया तो उसको मैंने बताया कि यार यह मैं चारूं के स्की हैड गैस किट को नहा हम दालने और जो तो बहुत रिंग्स बगरा गाड़ी में देलने भी हम दाल लेते हैं तो खैर एल्टिमेटल हुआ यह कि इतफाक से उस बंदे ने नोट किया कि गाड़ी का जो एसी वाला पाइप है उसके अंदे से पानी लेकर रहा है जिस तो आम गिरता है ना पानी इसी जिप लाते है तो उसने मुझे कहा हलाके ना में बंदे को फोन में अपने मेकानी को पहले पता कि गया था वहां पर कि मैं आ रहा हूं इस काम के लिए आपका पास तो उसको पता था किया गाड़ी उपहरी है इसने गाड़ी लेकर आनी है तो जब मैं गाड़ी वहां लेकर गया तो उसने जब यह चीज अब्जर्फ की ना फिर समें बोला कि शायद कोई इशू है तो उस टाइम मेरे भी फिर मैंड में आया है मैंना कि यह तो आपका जो आपका पाइप में से जो पानी किर रहा है तो तो गिरना चाहिए नहीं जब ऐसी होनी हुआ तो फिर मैंड में आया कि मैंने चीज अब्जर्फ की थी जब इंस्टिनेंट वा था इसके पानी खाने का तो उन दिनों मैंने थी तो कि एसी के वेंट्स के अंदर से मुझे आती थी कभी कभी अवास कि जिसना कोई चीज अंदर लेकर रही है या कोई चीज सर रही है इस सौर्ट की मिजे फिलिंग आ रह तो खेर इस गाड़ी में पिर हमने किया है यह मेकानिक ने उसने आगे से ना इसके जो पाइप होता है हेटर वाला पाइप जो बिसी के लिए गाड़ी के डैशफोड के अंदर हेटर का एक कॉई लगावा होता है जिसकी बेस पे आपके हेटर काहां करता है तो उसने जब इसका का कॉनेक्शन था वह उसमें सतम कर दिया तो उसने फैट यह काड़ी बाप शक करें तो पिर डाइग्नोज यह हुआ इतफाक से वो भी कि इसका जो हीटर वाला कॉईल है डैशपोड के अंदर वो लीक हो गया था जिसकी वजा से गाड़ी इंटर्नली कोई सीपेज क अगया बात था कि इसकी में एड अस्वेली चेंग कर वार हूं मुझे भी लगाता कि शायद गयास केटी उर गई है विजे जिसको भी गाड़ी तो सब नहीं कहा था क्या गयास केटी है क्योंकि गाड़ी में लीकेज नहीं है तो यह एक बड़े अनुखी फैंडिंग थी म कभी भी आप लोगों की गाड़ी अगर इसका पंगा करें तो यह चीज़ जरूर चेक किया करें कि आखिर कहीं इसका हीटर का पाइप तो नहीं लीक क्योंकि अगर में इसकी हैट गैसकेट बदलबा ला था अगर पैसे मेरे लग गए होते तो आइम डैम छोड़के उस प् पिर इसका डैश्वर्ट को भाना था और एक्टॉल काम पिर मेने ठीक भाना था तो अपने पैसों को बचाएं और अपनी गाड़ी को प्रॉपर्ली उबजर्फ किया करें जो भी अगर कोई अबनॉमेलिटी गाड़ी में आए तो उसको जरूर डीप बैगनोस किया करें त